Hi friends, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं अपने इस वीडियो में आपको ब्लाउज में हुक मशीन से कैसे लगाना है यह बताऊंगी। बहुत ही इजी ट्रिक है, आप ध्यान से देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक। इसमें आपको सुई और धागे से कुछ भी काम नहीं करना है, डायरेक्ट मशीन से ही काम करना है। तो यहाँ पे जो ये वाला पट्टी है देखिए 1.5 इंच का है और दूसरा पट्टी 2.5 इंच का है। दो पट्टी ले ली हूँ मैं और इस तरह से हाफ इंच फोल्ड करना है। हाफ इंच से कम ही रहेगा ये। अब इसके बाद दूसरा वाला पट्टी अभी साइड में रखती हूँ। यहाँ पे ब्लाउज का जो हुक वाला साइड है उसको लेना है आपको और इस तरह से इसमें सेट करना है। देखिए सेट करने के लिए आपको जो सिला हुआ भाग है उसको नीचे की तरफ रखना है और इस तरह से सेट करना है। आप ध्यान से देखते रहिए वीडियो को लास्ट तक, तभी समझ में आएगा। स्किप करके देखने पे कुछ भी समझ नहीं पाएंगी। तो यहाँ पे देखिए सिल चुकी हूँ और मैं कैसे सिली हूँ देखिए। इस तरह से पहले आपको कटिंग करना है एक्स्ट्रा कपड़ा, उसके बाद यहाँ पे ध्यान दीजिए। अब ये जो अंदर की तरफ फोल्ड करके सिलाई की थी इसको ऊपर रखना है आपको। देखिए ध्यान दीजिए, मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रही हूँ जिससे कि आपको कोई भी प्रॉब्लम ना आए सिलते टाइम में। इस तरह से इसको फोल्ड करना है। लेकिन यहाँ पे सबसे पहले एक और काम करना है आपको। ये जो 2.5 इंच वाली पट्टी है इसको इस तरह से फोल्ड कर लीजिए बीच से। फोल्ड करने के बाद आपको स्केल लेना है। स्केल से इस तरह से एक निशान बना लीजिए। निशान बना लेने के बाद देखिए इस तरह से एक निशान बनाना है और इसको सेट करना है इस पे। देखिए इस तरह से इसको सेट करना है। फोल्ड करने के बाद नाखून से प्रेस कर लीजिए जिससे कि अच्छे से बैठ जाए। मैं आपको यहाँ थोड़ा डार्क करके दिखाती हूँ क्योंकि क्लियर दिखाई नहीं दे रहा था चौक का। तो देखिए जहाँ पे निशान लगा हुआ है उसी जगह पे आपको पिन से सेट कर लेना है। पहले सिलाई नहीं करनी है, पहले आपको पिन से सेट करना है। देखिए इस तरह से मैं सेट कर रही हूँ इसको। इस तरह से पिन से सेट कर लीजिए। बेटा चुप हो जाओ, बच्ची डिस्टर्ब कर रही है बीच बीच में। तो यहाँ पे देखिए आपको इस तरह से निशान बना लेना है। हुक वाले जगह पे इस तरह से डबल निशान, देखिए कैसे मैं बना रही हूँ, आप ध्यान दीजिए। वीडियो को देख करके आपको समझ में आ जाएगा।
उसके बाद इस तरह से आपको निशान बनाना है। देखिए इसी तरह से आपको सिलाई भी करनी है, जैसे मैं निशान बनाई हूँ सेम इसी तरह से आपको सिलाई करनी है। निशान बनाने के बाद आपको अब इस पे मशीन चलाना है डायरेक्ट। रुक जाओ बेटा, रुक जाओ, रुक जाओ। इसके बाद देखिए मैं यहाँ पे मशीन पे चलती हूँ और सिलाई करना स्टार्ट करती हूँ। आपको सिल कर दिखाती हूँ कैसे क्या करना है। अब आप यहाँ पे ध्यान से देखिए कैसे सिलाई कर रही हूँ मैं। इस तरह से आगे बढ़ना है, फिर मतलब इसको 2-3 बार दोहराना है सिलाई, जिससे कि पक्की सिलाई हो जाए, यहाँ खुले ना। इसके बाद यहाँ पे आना है, सुई अंदर की तरफ करके मोड़ लेना है, फिर आगे बढ़ना है। दूसरा वाला जो निशान है इस पे सिलाई करना है और इसको भी इसी तरह से आगे पीछे करके 2-3 बार सिलाई कर लेनी है। और फिर यहाँ से आपको सिलते हुए आगे बढ़ जाना है। देखिए यहाँ पे आना है, यहाँ पे रोक देना है, सुई को अंदर करके इस तरह से मोड़ लीजिए और फिर इसको इस तरह से डबल तिबल सिलाई करते जाइए। 3-4 बार सिलाई करना है आपको। उसके बाद उठाना है और बीच में सिलाई नहीं करनी है। फिर दूसरे वाले निशान पे आना है, सुई को अंदर की तरफ करके फिर घुमा करके इस तरह से सिलाई कर लेनी है। अब देखिए आगे जो निशान बना हुआ है इस पे डायरेक्ट सिलाई करके मैं आगे बढ़ गई हूँ। देखिए इस तरह से पूरा तैयार कर लेना है। बहुत ही आसान तरीका है, बस ध्यान से देखने की बात है। आप अगर ध्यान से वीडियो को देख रही होंगी तो कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आएगी। अब उसके बाद इस तरह से जो सुराग बनाई थी, बीच में जो गैप था, दो लाइनिंग के बीच में जो गैप था उसमें से इस तरह से हुक को बाहर की तरफ निकाल देना है। थोड़ा सा आपको अंदर से दबाना है और ऊपर की तरफ खींच लेना है। इस तरह से अगर आप लगाती हैं तो हुक लगाने में कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद दूसरा करके दिखाती हूँ आपको। तो ये भी हो गया। देखिए इसको थोड़ा सा अगर अंदर की तरफ नहीं जा रहा है तो यहाँ से पीछे की साइड से इस तरह से आपको दबाना पड़ेगा। अगर इससे भी नहीं होता है तो थोड़ा सा इस तरह से मशीन पे रख करके दबा दीजिए जिससे कि बाहर आ जाए। तो मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर करिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी प्रेस करिए जिससे मेरी सारी वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। तो यहाँ पे देखिए मैं पूरा कर चुकी हूँ। अब इसके बाद एक और लास्ट बचा है, इसको भी मैं आपको दिखाती हूँ। देखिए ये भी हो चुका है।
अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है, कुछ भी पूछना चाहती हैं तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकती हैं। तो ये देखिए हो चुका है। अब इसको इस तरह से फोल्ड करना है, फोल्ड करके इस पे सिलाई चलानी है। देखिए इस तरह से फोल्ड करके सिलाई कर लीजिए। यहाँ पे हाथ से कुछ भी काम करने की ज़रूरत नहीं है, हाथ वाले सुई की भी ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट आप मशीन से। और ये वाला देखिए दूसरा वाला जो कपड़ा था अंदर की तरफ, उसको भी इस तरह से सिलाई कर लेना है। अब ये हो चुका है। अब इसके बाद यहाँ पे इस तरह से फिर एक बार और सिलाई कर लीजिए। अब आप कितना भी हुक को बाहर निकालने की कोशिश करेंगे वो नहीं निकलेगा, पक्का हो चुका है। तो देखिए बनकर के तैयार हो गया। Thank you मेरी वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों को।